अब लास है प्रोड़क्ट यह थर्ल है और इसको हम कर देखते हैं कि वेक्टर प्रोड़क्ट ओफ ए एंड बी इस ए क्रॉस बी यह लिखने का तरीका है और कम्प्यूट करने का यह है जुमेट्रिकली डॉट प्रोड़क्ट में हमने यह किया था कि एक वेक्टर जो कम्पॉनेंट है दूसरे का इन दर डिरेक्षण ओफ ए लिया था इसमें हम यह करेंगे कि वो कम्पॉनेंट लेंगे दूसरे वेक्टर का जो पर्पेंडिकुलयर है तो A x B का मतलब यह है कि A और B का वो component जो A के perpendicular हो रहा है तो A की perpendicular यह component है तो A x B is equal to A की magnitude B का vertical component और N यह unit vector है जिसके direction होगी वो मैं भी बताता हूं किसा direction इसके लिए नही है तो A x B है तो A की magnitude B sin theta B का perpendicular component जो perpendicular है A पर और direction है तो direction आपने लेनी है राइट हैं रूल के मताबिक तो अगर आप A x B evaluate कर रहे हैं तो fingers आपने curl करनी है fingers straight करनी है आपने इन दा direction फस्स वेक्टर फस्स वेक्टर हमाई पास A है तो finger scales align कर लिए आपने और आपने fingers को आप right hand की fingers को curl करना है towards vector B जो कभी है तो vector B के गरिद आप ये curl करोगी अपनी fingers को तो जो thumb होगा वो आपकी direction बताएगा इस cross product की तो पहला जो vector है उसके गरिद आपने fingers straight करनी है right hand की और curl करनी है towards second vector ये second vector B है और आपका जो thumb है वो बताएगा direction of cross product तो ये यहां से आपको property मिल जाएगी इसकी के a cos B minimum when a b parallel और अगर ये parallel हो एक्टर्स ये एंटिपाव एपहल हो तो a cos B आपको minimum ये zero value मिलेगी और आपके पास minimum यहां पर जीरो लिखना चाहिए कि यहां पर a cross B की जीरो होगी अगर प्रायल और अटिपाव है और maximum तब होगी जब आपके पास दोनों वेक्टर्स परिपेंडिकुलर होगे तो लिखते हैं मिशे c is equal to a cross B तो c की direction कैसे मालूम करनी हो ये मैंने बता दिया by using the right hand rule और जिस तरह हमने उसमें कमोटेटिव ला देखा था डॉर्ट प्रोड्ट में वह यहां पर hold नहीं करता है यहां पर anti-commute करता है यह क्यूंकि अगर आप a cross B की direction लें और जो direction आपकी थम बताएगा a cross B में और फिर आप लें b cross c में आपको यह करना पड़ेगा कि अपनी fingers straight करने पड़ेगी बी के along और curl करना पड़ेगा उसको a के along और आप देखेंगे यह thumb totally anti parallel है उसके जो के आपके पास a cross b का ला तो a cross b की let's say आपके पास direction अगर आएगी z तो b cross a की direction होकी minus z तो इस वजह से माइनस आता है direction की वजह से तो a cross b is equal to negative of b cross a अब यह geometrical हो कहीं हमारे पास अब अगर आप बात करें component form की तो component form में हमारे पास दोन दो वेक्टर मैंने लिखती है आप अब अगेन हम वैसे करेंगे इसको यह है a और यह cross b तो term by term multiply करेंगे a b x a x b x और i के दिर्मान में cross है a x i by के साथ i और j के दिर्मान में cross है a x i b z के दिर्मान और i cross की है और इसी तरह हम इसको term by term multiply करेंगे और unit vector के तरह हमारे पास cross लगते चले जाएगे और cross product में हम मैं इसी डिफाइन कर दूँ कि आपको पता है कि अगर दो वेक्टर्स परल्ल हों यानि कि सेंव एक्टर हों उनका प्रॉज्ट क्रॉस प्रॉडक्ट जीरो आएगा इसमें आप देख लिए करेंगा है तो आप राइड हैंड रूल के मताबिक देख सकते हैं कि आपका अगर आए क्रॉस जीरेक्शन तो आपका थम पॉइंट करेगा आग्र अगर आप इसको इन्वर्ट कर दें आज़र को तो तो इस definition के मताबिक इसके मताबिक अगर आप order invert करते हैं तो 7 minus sign आएगा, A cross B है, और आप B cross A करते हैं तो 7 minus आएगा, तो बिल्कुल यह सी कि I cross J K था, तो J cross I minus K होगा, K cross J, J cross K is equal to I है, तो K cross J is equal to minus आएगा, इसी तरह हमके पास I cross K, इसको याद हैंने के एक अच्छा तरियाकार यह है, जो इंटर लेवल पे हम यूज करते हैं, वो यह है, कि अगर आप clockwise move करते हैं, तो I cross J आपको मिलेगा K, J cross K आपको मिलेगा I, I cross J clockwise move करेंगे, तो आपको positive values म हैं, जैसे I cross K move करते हैं, तो आपको मिलेगा minus J, K cross J move करते हैं, तो आपको मिलेगा minus I, बिल्कुली से तरह हूँ, जो यह देख लेए, I cross K is equal to minus J, I counter clockwise move किया, तो यहाँ पर negative I है, अब अगर आप सारी values put करें, यहाँ पर यह nine values है totally, और जिसमें से तीन जो है, आपके पास I cross साइवाली, J cross J wali, K cross K wali, zero हो जाएंगी और बाकि आपके पास तीन अपेर होंगी positive sign के साथ, तीन अपेर होंगी negative sign के साथ, एक I positive, एक I negative, एक K positive, एक K negative, जे positive और एक J negative, और आपके पास result आएगा यह, जब आप term सारी put करने के बाद यह, उनको arrange करोगे, I will arrange करोगे, J wali औ आपको इस तरह से result मिलेगा, इसको find out करने का एक और भी तरीक है, जो determine से आप find out करते हो, वो हम एक example में देख लेंगे, तो यह याद करने की जूरत नहीं है, आप determine से भी इसको find कर सकते हैं,